भारत में सल्मान संग काट्रीना की आखिरी तस्वीर देख लीजिए इस वज़े से हुई एमोशनल इस आलीद पर रिलीज हो रही सल्मान खान की फिल्म भारत की शूटिंग पूरी हो चुकी है काट्रीना कैफ ने फिल्म में फीमेल लीड रोल निभाया है कैट ने सल्मान खान के साथ अपनी एक फोटो शेर करते हुए इमोशनल बात लिखी है काट्रीना ने जो तस्वीर शेर की है उसमें वो सल्मान खान के साथ बैठी हुई नजर आ रही है दोनों मुस्कुरा रहे हैं कैट ने इसके साथ लिखा है और यहर भारत के लिए यह पिक्चर रहा आखिरी तस्वीर है यहर मेरे लिए सबसे अध्भुत और जोशीला किरदार रहा है पूरी फिल्म के निर्मान की प्रक्रिई काफी प्रेरक रही है अली अबाद जफर, सल्मान खान, अतुल अगनी होत्री और अलवीरा खान शुक्रिया बता दें कि सल्मान की बेहन अलवीरा और बेहनोई अतुल ने भारत प्रोड्यूस की है भारत एक पीरियड फिल्म है, जिसमें आजादी के बाद से सधी बदलने तक का भारत दिखाया जाएगा इस दोरान देश में हुई प्रमुख राजनीती घटनाए फिल्म की कहानी का हिस्सा होंगी सल्मान सरकस में काम करने वाले मोटर साइकल स्टन्ट मैन का रोल ने भा रहे हैं जबकि कट्रीना कथित और पर उस सरकस की मालकिन के रोल में हैं फिल्म में दिशा पाटनी, तबू, सुनील ग्रोवर और जैकी श्रॉप भी अहम किरदारों में देखेंगे बताते चलें कि भारत में सबसे पहले प्रियंका चोपणा को फीमेल लीड रोल के लिए चुना गया था सल्मान ने अपने ट्विटर एकाउंट से इसका इलान किया था मगर प्रियंका ने निक जोगनस से शादी करने के लिए शूटिंग शुरू होने से पहले फिल्म छोड़ दी थी इसके बाद कट्रीना कैफ की इंट्री हुई इससे पहले अली अबास जफर, सल्मान और कट्रीना ने टाइगर जिन्दा है जैसी सुपर हिट फिल्म दी है अब सल्मान ने भी यही तस्वीर शेयर करके फिल्म की शूटिंग पूरी हो जाने की सूशना दी है